Good morning, welcome to 102nd day of vocab class and today we will discuss pawn, pause, pound which means to put or to place. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सबसे पहला शब्द है वो है हमारे पास अपोजिट अपोजिट ठीक है। यहाँ पर अप एड छुपा हुआ है। एड का मतलब होता है टुवर्ड, टुवर्ड्स। अपोजिट का मतलब होता है, पॉज का मतलब होता है टू पुट, टू पुट। लेकिन अपोजिट का मतलब क्या हो जाएगा कि कोई भी चीज़ जो वेरी अप्रोप्रिएट हो किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए ना, उस समय ये वर्ड इस्तेमाल होता है अपोजिट, अपोजिट, ठीक है। मतलब इसको हिंदी में बोले तो उचित, उचित, ठीक है, उचित के लिए इसका इस्तेमाल होता है। अपोजिट का मतलब होता है उचित, यानी कि very very appropriate, appropriate for a particular particular situation situation और इन relation to something, उसी को क्या बोलेंगे, अपोजिट बोलेंगे। अगला शब्द है कंपोजिट। अगला शब्द क्या है, कंपोजिट। कंपोजिट, कॉम का मतलब होता है टुगेदर, टुगेदर मतलब साथ में। अपोज का मतलब होता है टू पुट, टू पुट। लेकिन कंपोजिट का मतलब क्या होता है, सम, मतलब साथ में इकट्ठा कर देना, यानी कि संयोजन कहलाएगा, संयोजन मतलब मिला देना, जोड़ देना, संयोजन, ठीक है, संयोजन कहलाएगा। मेड, मेड ऑफ कॉम्बिनेशन कर सकते हैं, मेड ऑफ डिफरेंट पार्ट्स और मटेरियल, अलग अलग पार्ट या मटेरियल को जोड़कर बनाना ही क्या कहलाएगा, कंपोजिट कहलाएगा। कॉम्बिनेशन भी कर सकते हैं इसका सिनोनिम्स। अगला शब्द है कंपोनेंट। कंपोनेंट का मतलब होता है पार्ट, पुर्जा, संगठक, टुकड़ा, ठीक है, संगठक बोल सकते हैं, संघटक, ठीक है। मतलब कोई भी चीज़ का जो अगला, बहुत सारा जो पुर्जा होता है, पार्ट होता है ना, उसी को बोलते हैं संघटक, यानी कि कंपोनेंट। जैसे कि मान लीजिए बाइक है, एक रफ डायग्राम बना रहा हूँ, बाइक है, मान लीजिए मान लीजिए बाइक है, तो बाइक का ये जो व्हील हो गया, चक्का हो गया, हैंडल हो गया, पैडल हो गया, ये सब क्या कहलाएगा, ये सब बाइक का कंपोनेंट कहलाएगा, संघटक, ठीक है। उम्मीद समझ गए होंगे। One of several parts of which something something is made, उसी को बोलेंगे क्या, कंपोनेंट। अगला शब्द है डिकम्पोज। डिकम्पोज, डी का मतलब होता है सेपरेट, डी का मतलब होता है सेपरेट। और कॉम का मतलब क्या होता है, कॉम का मतलब होगा टुगेदर, ठीक है, टुगेदर। और पोज का मतलब क्या होता है, टू प्लेस या टू पुट, ठीक है। तो लेकिन डिकम्पोज का मतलब क्या हो गया, डिकम्पोज का मतलब होता है डिके हो जाना, डिके हो जाना, ठीक है, यानी कि पच जाना, यानी कि अपघटित हो जाना, ठीक है। बढ़िया हिंदी बोले तो अपघटित हो जाना, अपघटित हो जाना, उसी को बोलेंगे क्या, डिकम्पोज, यानी कि पच जाना, ठीक है, या रॉट यानी सड़ जाना, वो भी आएगा उसी के सेंस में। अगर बढ़िया से डिफाइन करते हैं to be destroyed, to be destroyed gradually, धीरे धीरे वो खराब होता है, ठीक है, बर्बाद होता है gradually by natural process, natural chemical process, natural chemical processes, ठीक है, उसी को बोलेंगे डिकम्पोज। अगला शब्द है एक्सपोनेंट। एक्सपोनेंट, एक्स का मतलब होता है आउट और पोन का मतलब होता है पुट, टू पुट, <clears throat> ठीक है। एक्सपोनेंट का मतलब क्या होता है? एक्सपोनेंट का मतलब कोई भी वैसा व्यक्ति ना जो किसी भी आइडिया या कोई थ्योरी को किसी के सामने सबसे पहली बार रखता है, अच्छा चीज़ को, अच्छा चीज़ को प्रेस करता है, उसी को बोलते हैं क्या, एक्सपोनेंट। यानी कि हिंदी में बोले तो प्रतिपादक, प्रतिपादक बोल सकते हैं या फिर बोल सकते हैं प्रवक्ता, प्रवक्ता बोल सकते हैं, ठीक है। इंग्लिश में इसका सिनोनिम जाएगा प्रोपोनेंट, ठीक है, प्रोपोनेंट यानी शुरुआत करने वाला एक तरह से exponent. A person, a person who support, who supports an idea और इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस ही बोल सकते हैं, और introduce, introduce an idea, theory etcetera and, and persuades, persuades others that it is good, ठीक है। उस आइडिया को, थ्योरी को सामने रखता है और लोगों को ये बोलता है कि ये सही है, ठीक है, आपके लिए सही है, या आप लोग भी इसको फॉलो करो, ठीक है, वही कहलाएगा एक्सपोनेंट, ठीक है। अगला है जस्टा, जक्स्टा, जक्स्टापोज। अगला क्या है, जक्स्टापोज। जक्स्ट का मतलब होता है, जक्स्ट का मतलब होता है नेक्स्ट, और पोज का मतलब होता है क्या, टू प्लेस, यानी कि एक साथ रखना, अगल बगल रखना। तो जक्स्टापोज क्या होता है, वैसे शब्द होते हैं ना जो जिसका मतलब एक दूसरे का अपोजिट होता है, ठीक है, सेम नहीं होता लेकिन उसको साथ में रखा जाता है, उसी को बोलते हैं जक्स्टापोज। जैसे कि मान लीजिए रखे हैं ब्लैक वाइट, तो ब्लैक और वाइट क्या है, ब्लैक और वाइट एक दूसरे का उल्टा शब्द है ना, लेकिन साथ में रखा गया तो ब्लैक वाइट क्या कहलाएगा, जक्स्टापोज कहलाएगा। जैसे कि डे नाइट, डे नाइट एक साथ रखा गया ना, तो ये वर्ड क्या कहलाएगा, जक्स्टापोज कहलाएगा, ठीक है। तो to put, to put things which are, which are not similar, which are not similar next to each other, जो एक दूसरे का एक जैसा नहीं है, अलग अलग है, उसको एक साथ रखना ही कहलाएगा क्या, जक्स्टापोज कहलाएगा। अगला है अपोनेंट। अगला क्या है, अपोनेंट। पता है अपोनेंट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है प्रतिद्वंदी। ऑप का मतलब होता है अगेंस्ट, ठीक है। अपोन का मतलब होता है प्लेस, आपके विपरीत जगह पर, यानी कि अपोनेंट का मतलब हो जाएगा प्रतिद्वंदी, प्रतिद्वंदी, द्वंदी, ठीक है, प्रतिद्वंदी, उसी को बोलेंगे opponent. Person who are playing और fighting against in a game, competition, argument, मतलब ऐसा कोई व्यक्ति जो आपके विपरीत, आपके अगेंस्ट में, आपके विरोध में, आपके प्रतिरोध में खेल रहा हो कोई भी गेम या फिर कंपटीशन या कहीं पर भी, उसी को बोलते हैं अपोनेंट, ठीक है। A person that you are playing और fighting against in a game, competition, competition, argument, etcetera. आगे बढ़ते अगला पोजीशन। पोजीशन का मतलब क्या होता है? पोजीशन का मतलब पद या फिर स्थान, ठीक है। पोजीशन में आप प्लेस छुपा हुआ, प्लेस, तो पोजीशन का मतलब होता है पद या फिर स्थान, ठीक है, पद या स्थान। तो अगर मान लो इसको डिफाइन करें तो आ, कोई भी ऐसा प्लेस जहाँ पर कोई व्यक्ति होता है या लोकेटेड होता है उसी को बोलते हैं पोजीशन, पद। The place where somebody और समथिंग और समथिंग is located, उसी को बोलेंगे क्या, पोजीशन बोलेंगे। अगला है प्रोपोनेंट। अगला क्या है, प्रोपोनेंट। प्रो का मतलब होता है फोर्थ, यानी पहले, फोर्थ। आप और जो पोन का मतलब होता है टू प्लेस, तो प्रोपोनेंट का मतलब क्या आ जाएगा, वैसा कोई व्यक्ति जो कोई भी आइडिया को पहला रखता है, किसी के सामने रखता है, ठीक है, ठीक है, किसी को सामने रखता है, उसी को बोलते हैं क्या, प्रोपोनेंट, यानी प्रस्तावक, प्रस्तावक, या कह सकते हैं अधिवक्ता, अधिवक्ता, ठीक है, अधिवक्ता, वही होता है प्रोपोनेंट, ठीक है। एडवोकेट इसको बोलते हैं, एडवोकेट। कोई भी आइडिया को किसी के सामने रखता है उसी को बोलते हैं, सपोर्ट करता है। पर्सन हु पुट्स और who support, who supports an idea और course of action, course of action, उसी को बोलेंगे क्या, प्रोपोनेंट। अगला है पोस्टपोन, पोस्टपोन, ठीक है। पोस्ट का मतलब था आफ्टर, आफ्टर और पोन का मतलब क्या होता है? टू प्लेस, यानी किसी चीज़ को बाद में रख देना, मतलब पोस्टपोन का मतलब क्या हो गया? स्थगित कर देना, बाद में कर दिया, अभी नहीं, बाद में करना है उसको, तो स्थगित करना ही को ही बोलेंगे आप पोस्टपोन करना, यानी कि इसको बोलते हैं पुट ऑफ, पुट ऑफ भी बोलते हैं इसका सिनोनिम्स। इसको डिफाइन कर देता हूँ, to arrange, to arrange for an event या कुछ भी etcetera to take place at later time और डेट। समझ गए? उसके बाद है, उसके बाद कुछ नहीं है, ठीक है। आज का हमारा शब्द यहीं समाप्त होता है। तो थैंक यू ऑल।